Hello everyone, most welcome. तो आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं accounts के कुछ ये पाँच दिन के स्ट्रेटजीज़ को, 5 days strategies के accounts में हम कैसे रिवीजन करें, because पढ़ाई तो हमने कर लिया है, सारे चैप्टर्स तो कंप्लीट हैं, सब कुछ हो गया है। अब जो टाइम है वो है रिवीजन करने का, because revision is a mother of all your study, है ना, क्योंकि रिवीजन ही है जो आपके पूरे स्टडी की माँ है, राइट। आपके पूरे स्टडी को जो पानी देने का काम है वो रिवीजन ही करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या समझना है, तो सबसे पहले देखो हम आज क्वेश्चन, अ, क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करेंगे कि क्वेश्चन पेपर किस तरह का होगा, Marks weightage क्या होंगे, एंड आफ्टर that क्या आंसर आपको लिखना कैसे है, 3 आवर्स आपको यूटिलाइज कैसे करना है, ये सभी चीज़ों को आज की क्लास में डिस्कस करेंगे। सो बिना टाइम वेस्ट के let's start. सो सबसे पहले कि क्वेश्चन हम तो मतलब चैप्टर बेस्ड क्वेश्चन मतलब हम समय, सभी समझ रहे हैं कि देखो हमारा accounts का जो एग्जाम है या कोई भी एग्जाम जो भी हम देते हैं वो सारे के सारे 100 Marks के होते हैं, ठीक है। लेकिन 80 Marks जो है वो हमारा रिटन एग्जाम होता है, वेयर एज 20 Marks जो है वो प्रैक्टिकल होता है, कॉलेज का होता है, इंटरनल, ठीक है। तो यहाँ पे तो फिलहाल अभी हम फाइनल एग्जाम की बात कर रहे हैं, कॉलेज वाले का तो बात अभी नहीं हो रहा। तो ये जो है वो हमारे 80 Marks के होते हैं, ठीक है। अब ये 80 Marks में जो है वो 3 सेक्शंस डिवाइडेड हैं। सबसे पहला है पार्ट ए, ठीक है, then हमारा होता है पार्ट बी एंड एक है पार्ट सी, ठीक। देखो पार्ट जो हम क्या करते हैं, हम सभी लोग कि पार्ट ए को पढ़ते हैं, पार्ट बी पढ़ते हैं, पार्ट सी हमें बिल्कुल नहीं पढ़ाया जाता, पार्ट सी को हम बिल्कुल छोड़ देते हैं, ठीक है, क्योंकि पार्ट सी में जो है वो कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग होता है एंड ये वो बच्चों के लिए है जो एकदम नल है पढ़ाई में, मतलब बिल्कुल कुछ भी नहीं है, तो वो कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग पे लिख कर आते हैं, ठीक है। अ, मेरे टाइम में भी कुछ लोग ऐसे थे जो मतलब पार्ट ए पार्ट बी ना करके कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग लिख कर आए थे और बहुत अच्छा स्कोर भी आया था उनका accounts में। तो जिन बच्चों को प्रॉब्लम होता है अकाउंटिंग थ्योरी समझने में या इसके कुछ, अ, रूल्स वगैरह समझने में, अकाउंटिंग करने में, तो वो इस पार्ट में जा सकते हैं, ठीक है। सबसे पहली बात कि पार्ट ए तो कंपलसरी है, ये तो सारे लोग बनाएंगे, ये सबको बनाना है। ऑप्शन आता है पार्ट बी और पार्ट सी में कि आप पार्ट बी को चूज करो वेयर एज पार्ट सी को चूज करो। पार्ट ए तो रहेगा ही रहेगा, ठीक है, उसमें पार्ट बी और पार्ट सी में आप चूज कर सकते हो। तो पार्ट बी और पार्ट सी में, अ, ये थोड़ा ईजी होता है, पार्ट बी में थोड़ा बहुत कंफ्यूजन होता है लोगों को, तो इसे छोड़ के वो पार्ट सी की ओर जाते हैं। तो पार्ट सी आप तभी कवर करोगे जब आप इसकी स्टडी किए हो और आपके स्कूलों पर भी ये करवाया गया है, ठीक है। इफ नहीं करवाया गया है then don't worry, आपको पार्ट सी करना कंपलसरी नहीं है, ये उन लोगों के लिए है जिनको पार्ट बी नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि पार्ट ए तो सबको करना है। अब देखो यहाँ पे क्या है, पार्ट ए आपका जो है वो 60 Marks का है, बहुत ही अच्छे से पता है हमें। पार्ट बी जो है वो हमारे 20 Marks के हैं, ठीक है। पार्ट सिक्स, पार्ट 60 Marks वाले में मतलब पार्ट ए में हमारे पार्टनरशिप हैं और कंपनी accounts हैं जिसमें शेयर एंड DEBENTURES आते हैं, ठीक है। तो ये भी हमारा है पार्टनरशिप accounts.
Partnership and company accounts, okay. And part B में हमारे हैं financial statement analysis, okay, financial statement analysis, जिसमें आपका cash flow statement, accounting ratios and financial statement analysis, ये सारे आते हैं, ठीक है। अब देखो पार्टनरशिप एंड इसमें तो देखो जो आपका क्वेश्चन है इसमें, मतलब जो क्वेश्चन मॉडल सेट पेपर आया हुआ है इसमें आपका क्लियरली मतलब उतना आपको मतलब अच्छे से बताया गया है कि कौन से चैप्टर से कितने Marks का weightage रख सकता है, बट वो कंफर्म नहीं है। Marks weightage जो है वो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे तो होगा ही, ठीक है, बट स्टिल एक ओवरव्यू के तौर पे मैं बता देती हूँ। एंड येस, आज की इस क्लास में हम सभी ये भी डिस्कस कर लेंगे कि हमें कौन-कौन से चैप्टर का रिवीजन फर्स्टली करना है और कौन-कौन से हो गए हैं रिवीजन और आपको जाके देखना है वीडियोज़, एंड आप कौन-कौन से चैप्टर का वीडियोस चाहते हो, ठीक है। तो कमेंट में मुझे बता देना कि कौन-कौन से चैप्टर का चाहिए, जैसे कि आपने बिजनेस स्टडीज़ में बताया था एंड मैंने आपका हेल्प भी किया था, वैसे ही मैं आपके accounts में भी हेल्प करूंगी। So please give me a chance, ठीक है, एक चांस मुझे भी देना हेल्प करने का, ओके। तो देखो सबसे पहला तो आपका आता है फंडामेंटल्स, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। फंडामेंटल्स एक ऐसा चैप्टर है जो कि आपके पूरा पार्टनरशिप का एकदम बेस है और इससे सबसे अधिक क्वेश्चंस भी आते हैं। तो फंडामेंटल्स ऑफ पार्टनरशिप हो गए आपके। फंडामेंटल्स ऑफ पार्टनरशिप से nine to eleven, okay, nine to eleven marks का weightage ये रखता है, ठीक है। Then आपका सेकेंडली होता है रिटायरमेंट एंड डेथ। देखो retirement, sorry retirement and admission. तो रिटायरमेंट एंड एडमिशन का क्वेश्चन जो है वो आपका ऑप्शनल करके है, मतलब एक रिटायरमेंट का मिलेगा, एक एडमिशन का मिलेगा, और ये एट या टेन Marks के क्वेश्चन होंगे, सॉरी टेन Marks के क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो इन दोनों से टेन Marks का क्वेश्चन आ सकता है। थर्ड है डिसोल्यूशन, ठीक है। तो डिसोल्यूशन से एक क्वेश्चन तो पक्का रहेगा आपका एट Marks का और टेन Marks का, ठीक है। मतलब एट Marks नहीं, अब तो एट Marks के क्वेश्चन हमारे पूछे नहीं जाते, सिक्स Marks के पूछे जाते हैं। तो हो सकता है कि थोड़ा आपका इसमें जो है वो मतलब क्या होता है क्वेश्चन थोड़ा कम हो। वैसे आपका मॉडल सेट पेपर में भी देखा गया है कि बहुत सारे मतलब क्वेश्चंस का जो लेवल है वो थोड़ा सा कम किया गया है, क्योंकि Marks ऑब्वियसली हमारा इंक्रीज डिक्रीज हुआ है तो क्वेश्चन टाइप भी थोड़ा डिक्रीज होगा। तो यस, क्वेश्चन का टाइप भी डिक्रीज हुआ है। तो ये डिसोल्यूशन है। देखो इसमें जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट है वो है आपका पार्टनरशिप और रिटायरमेंट एंड एडमिशन तो है ही, उसमें और भी चैप्टर्स हैं हमारे, जैसे कि goodwill हो गए और पी एस आर, ठीक है। तो ये goodwill या पी एस आर वाले जो चैप्टर्स हैं, ठीक है, ये भी मैं बता देती हूँ। इससे आपका थ्री टू फोर Marks वाले क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। And yes one more thing, हाँ, तो अभी हम ये भी डिस्कस करेंगे कि कितने एमसीक्यूज आने वाले हैं, कितने थ्री मार्कर्स, कितने फोर मार्कर्स क्वेश्चंस आने वाले हैं, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन मॉडल सेट पेपर है जो मैंने प्रिंट आउट प्रिंट आउट निकलवा लिया है, तो इसे भी हम डिस्कस करेंगे। Then हमारा फिफ्थ है शेयर एंड DEBENTURES, तो हमें पता है कि शेयर एंड DEBENTURES से जो है वो आपके 24 Marks के weightage को ये रखता है, 24, ठीक है। तो ये पूरा एक्यूरेट मैं नहीं बता रही because ये ऊपर नीचे भी हो सकता है, because इसमें जो है ना मॉडल सेट पेपर में ऐसा नहीं है कि बिल्कुल इसमें जो दिया वही आ जाएगा, ठीक है, इसमें थोड़ा चेंजेस भी होते हैं, तो डोंट वरी, आपको weightage लेकर पढ़ना है कि 10 Marks का तो फंडामेंटल से आना ही आना है, 9 टू 10 Marks का। तो अब 9 टू 10 Marks का क्वेश्चन तो नहीं है मैम, तो कैसे आप बोल रहे हो? तो यहाँ पे 6 Marks के क्वेश्चन है ना, 6 वाले में होता है, ये 4 वाले में भी हो सकता है, 3 वाले में भी हो सकता है। एंड वन मोर थिंग, इसमें एमसीक्यूज तो बिल्कुल होंगे, क्योंकि एमसीक्यूज इससे बहुत सारे आ सकते हैं, फंडम, अ, पार्टनरशिप डीड से, अ, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल और ड्राइंग से भी, ठीक है। तो ये सभी से आपके 1 Marks क्वेश्चंस बन सकते हैं। देन है आपका, अ, एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट आपका 20 Marks का है एंड इसमें आपके मेनली 3 चैप्टर्स हैं, accounting, uh, ratios and cash flow statement, financial statement analysis, यही मतलब comparative and common size statement ये, ठीक है। तो ये आपका एक चैप्टर का weightage मैं ओवरव्यू आपको बताई हूँ, ठीक है। ये बिल्कुल कंफर्म भी नहीं है, बट ओवरव्यू कि आपको कैसे रिवाइज करना है। देखो जो भी चैप्टर में ज़्यादा weightage है, जैसे कि शेयर एंड डिबेंचर, इसका रिवीजन आपको जम के करना है। इसका वन शॉट रिवीजन क्लास मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, आप जाके चैनल पे सर्च करना और देखना। ऑल्दो मैं इसका एक प्लेलिस्ट भी बना दूंगी रिवीजन सीरीज का, ठीक है, तो वहाँ से देख लेना। एंड वो बस एक रिवीजन सीरीज है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एंड PYQs भी हमारे आएंगे एंड उसमें हम जो है वो प्रीवियस ईयर कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है, चैप्टर वाइज आएंगे, ठीक है। तो मेक श्योर कि आप चैनल के साथ बने रहना। एंड देन आपका जो फंडामेंटल है ये आपका बहुत ही अच्छे से क्लियर होना चाहिए, तो फंडामेंटल्स का वीडियोस जो है वो आज ही आने वाला है, ठीक है, आफ्टर 1 आवर मैं इसे पोस्ट कर दूंगी। एंड देन है, uh, एडमिशन एंड रिटायरमेंट, तो ये दोनों को मैं एक साथ लाऊंगी, ठीक है, ये दोनों क्लास। देन है आपका डिसोल्यूशन एंड goodwill का भी ऑलरेडी क्लास आ चुका है, पीएसआर का भी एक क्लास ले आऊंगी। एंड देन है डिसोल्यूशन, ठीक है, तो डिसोल्यूशन भी हमारा हो ही जाएगा, ठीक है, इसका भी एक क्लास हमारा आ ही जाएगा, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसका, ठीक। मैं देखो क्वेश्चन मैं कैसे बताऊंगी ना क्लास में, पहले मैं थोड़े थ्योरीज को बताऊंगी, देन मैं उससे बेस्ड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाऊंगी, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मीन्स वैसे क्वेश्चंस जिससे आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो और कॉन्सेप्ट क्लियर होने के साथ साथ वो क्वेश्चंस जो है वो रिपीटेड हो, प्रीवियस ईयर वाले क्वेश्चंस हो, तो ये सारे क्वेश्चंस का हम रिवीजन करेंगे, ठीक है। रिवीजन में ज़्यादातर हम क्वेश्चन ही सॉल्व करेंगे बिकॉज क्वेश्चंस और थ्योरी को समझेंगे, ठीक है। बिल्कुल एकदम स्टार्टिंग से जैसे पढ़ाते हैं वैसे तो नहीं हो सकता रिवीजन, बट येस काफ़ी हद तक हम उसे अचीव कर सकते हैं, वो पॉइंट तक पहुंच सकते हैं जहाँ पे Marks अच्छा स्कोर किया जा सकता है, ठीक है। देन है आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस, तो इसके बारे में मैंने बता दिया। अब हम समझते हैं क्वेश्चन किस टाइप के होंगे, कितने Marks के होंगे, तो लेट्स स्टार्ट। ऑलराइट, तो देखो सबसे पहले क्वेश्चन क्या है, तो आपके जो 80 Marks के क्वेश्चन में 34 क्वेश्चंस आपके होने वाले हैं, ठीक है। 34 क्वेश्चंस में पार्ट ए में आपके जो है और पार्ट बी में, ठीक है, तो पार्ट ए में आपके 1 टू 26 क्वेश्चंस जो है वो पार्ट ए में है एंड 27 टू 34 क्वेश्चंस जो है वो आपके पार्ट बी में होंगे, ठीक है। पार्ट ए में क्या है, देखो 1 टू 26 में आपके सबसे पहले तो 1 से लेकर के पूरा 16 तक जो है वो आपके 1 Marks के होंगे।
और यहाँ पे ट्वेंटी सेवन टू थर्टी जो है वो आपके वन मार्क के होंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे रैट है। अब देखो यहाँ पे वन टू सिक्सटीन जो है, मतलब फिफ्टीन क्वेश्चंस जो हैं वो आपके fundamentals, sorry partnership and company account से वन मार्कर्स हैं, फिफ्टीन क्वेश्चंस ध्यान रखना। एंड फाइव क्वेश्चंस जो है वो आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस से आपके वन मार्कर्स में है, ठीक है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस से फाइव क्वेश्चंस है। देन है आपका सेवन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, देखो यहाँ पे सिक्सटीन तक हो गया। देन है आपका seventeen to seventeen, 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 eighteen, nineteen, twenty, ये चार क्वेश्चंस जो है वो आपके थ्री मार्क्स के हैं, ठीक है, वो आपके थ्री मार्क्स के हैं चार क्वेश्चंस। एंड यहाँ पे आपका क्या है, यहाँ पे आपका thirty one and thirty two जो है वो थ्री मार्क्स के हैं, ओके। देन है आपका फोर मार्कर्स क्वेश्चन, तो यहाँ पे आपका twenty one and twenty two, ठीक है, twenty one and twenty two जो है वो आपके फोर मार्क के हैं, वेयर एज यहाँ पे आपका बस थर्टी थ्री है जो कि फोर मार्क का है, ठीक है। एंड देन है आपका सिक्स मार्कर क्वेश्चन, ठीक है, जो कि पहले एट मार्कर्स हुआ करता था, अब सिक्स मार्कर्स हो गया है, तो थोड़ा सा तो रिड्यूस हुआ ही है। देन यहाँ पे आपका है question number twenty three, twenty four, twenty five, twenty six, ये आपके सिक्स मार्कर्स में आ जाएंगे। मतलब कुल एक, टू और टू, फोर क्वेश्चंस जो है वो आपके फोर मार्कर्स में है, जिसमें आपका पार्टनरशिप और डिसोल्यूशन भी है, पार्टनरशिप और डिसोल्यूशन से और करके आया हुआ है, शेयर और डिबेंचर से भी और करके आया हुआ है, ठीक है। तो सारे क्वेश्चंस को देख लेना अच्छे से। एंड उसके बाद आपका इसमें आता है थर्टी फोर, एक क्वेश्चन जो है थर्टी फोर, ये इसमें सिक्स मार्क का होगा, जो कि आपका कैश फ्लो स्टेटमेंट से हो सकता है, ठीक है। ज़्यादा वेटेज इसमें कैश फ्लो स्टेटमेंट का मुझे लगता है। तो इसमें आई जस्ट होप कि आपको मार्क्स कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है ये पता चल गया। अब थोड़ा समझते हैं कि क्वेश्चन पेपर जो है वो आएगा तो आपको मतलब answer sheet कैसे लिखना है, ठीक है। तो क्वेश्चन जैसा भी आए, सबसे पहली बात क्या, कितना भी वीडियो सॉल्यूशन देख लो, कितना भी यूट्यूब स्क्रॉल कर लो, कुछ भी कर लो, अगर आप सेल्फ स्टडी नहीं कर रहे हो, अगर आप खुद से क्वेश्चंस सेट नहीं कर रहे हो, खुद से कुछ सॉल्व नहीं कर रहे हो, प्रैक्टिस सेट नहीं मार रहे हो, तो फिर कुछ नहीं हो सकता। फिर तो कितना ही वीडियो सॉल्यूशन कर लूँ मैं, कितना ही आप कित-, किसी भी टीचर का देख लो, कोई फ़ायदा ही नहीं है, हमारी भी मेहनत वेस्ट होगी। बट अगर आप नहीं पढ़ोगे तो फिर कुछ नहीं हो सकता। सेल्फ स्टडी जो है वो सबसे ज़्यादा डिपेंडेंट है अकाउंटेंसी में, बिकॉज अकाउंटेंसी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आपका जैसे आप समझने के साथ साथ अगर आपका प्रैक्टिस मांगता है, ठीक है, अगर आप प्रैक्टिस करते हो तभी आपका बूम करेगा, अदरवाइज कुछ नहीं होगा। बिजनेस स्टडीज़ और इकोनॉमिक्स तो है नहीं है कि बस पढ़ लिए हो गया कि हाँ ठीक है, मान लो कि प्लानिंग के बारे में पढ़ लिया तो ठीक है, प्लानिंग के बारे में आएगा तो हम लिख देंगे, लेकिन यहाँ पे वैसा नहीं है। आपको यहाँ पे क्वेश्चंस आएंगे एंड आपको इसको सॉल्व करके दिखाना है, और सॉल्व करके कैसे दिखाओगे, तभी सॉल्व करके दिखा सकते हो जब आप अच्छे से इसको अ, इसके अच्छे से प्रैक्टिस सेट्स मारो। अगर आप प्रैक्टिस सेट्स नहीं मारोगे वी कांट डू एनीथिंग, ठीक है। तो सबसे पहली बात, जो भी पाँच दिन बचे हुए हैं एटलीस्ट वन सेट तो पर डे मारो। पाँचों दिन का पाँच सेट भी अगर कर लोगे देन इट्स वेरी गुड। आप थ्री आवर्स जो है बहुत ही अच्छे से अपना कंज्यूम कर पाओगे, ठीक है। फिर ये लास्ट में बोलने का नहीं होगा कि टाइम नहीं मिला, क्वेश्चन छूट गए, तो ऐसा नहीं होगा अगर प्रैक्टिस सेट मारोगे तो। अब ये नहीं मैं बोल रही कि प्रैक्टिस सेट बस मैंने प्रोवाइड नहीं किया तो मत बनाओ, नहीं, आपको कहीं से भी मिल रहा है प्रैक्टिस सेट्स, आपको कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सेट्स मारो, आ, कुछ बुक्स वगैरह भी आते हैं प्रैक्टिस सेट्स के, तो वो बनाओ, या फिर कहीं ऑनलाइन अगर मिल रहा है तो वो करो, बट प्लीज़ करो, ठीक है। बिकॉज accounts एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें बहुत ज़्यादा लोगों का छूट जाता है, बच्चों का छूट जाता है, एंड फिर लास्ट में प्रॉब्लम होता है कि मार्क्स जो है वो थर्टी फोर्टी फिफ्टी सिक्सटी अटक गए, सेवेंटी एटी आप अचीव ही नहीं कर पाए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। देखो अब हम क्वेश्चन weightage का बात, weightage का तो बात कर लिए, अब हम क्वेश्चन पेपर का बात करते हैं। तो देखो क्वेश्चन पेपर में जो चेंजिंग हुआ, मतलब सॉरी answer sheet में जो चेंजिंग हुआ है आंसर बुकलेट में, उसमें क्या हुआ है, तो उसमें क्या हुआ है ना कि आपको फॉर्मेट बना हुआ है, ठीक है। किसी में आपका मतलब जैसे आ, कुछ पेजेस में आपका जर्नल का फॉर्मेट बना है, कुछ पेजेस में लेजर का फॉर्मेट बना है, तो इसमें आप यूटिलाइज कैसे करोगे। तो देखो क्वेश्चन जो भी बुकलेट है उसमें वन से सिक्सटीन तक नॉर्मल पेज है, रूल्ड पेज, जैसे आपको answer sheet बाकी चैप्टर बाकी सब्जेक्ट्स में मिले थे बिल्कुल वैसा ही, ठीक। सिक्सटीन से सिक्सटीन के बाद जो है आई थिंक इसमें थर्टी टू पेजेस हैं, तो सिक्सटीन के बाद कुछ पेजेस में आपका जर्नल का फॉर्मेट बना है, उसके बाद के कुछ पेजेस में लेजर का फॉर्मेट बना है। तो जर्नल का जो फॉर्मेट है वो बिल्कुल जर्नल का जैसा फॉर्मेट होता है वैसे ही बना है। लेजर का फॉर्मेट में प्रॉब्लम क्या था कि लेजर का फॉर्मेट इस तरीके से बना है। तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट जब आता है तो हम क्या करते हैं, तीन कॉलम बनाते हैं। तीन कॉलम नहीं बनाया बल्कि दो ही कॉलम बना हुआ है, ठीक। तो कैसे आंसर लिखना है, तो आंसर आपको कैसे लिखना है, सबसे पहले आपको जहां से भी आंसर आ रहा है, जिस भी क्वेश्चन का आंसर आ रहा है वन टू थर्टी फोर में आप वहीं से स्टार्ट करो, लेकिन एक ध्यान रखना कि हर पार्ट का क्वेश्चन एक जगह पे हो, ठीक है। जैसे पार्ट बी बना रहे हो तो पार्ट बी पूरा कंप्लीट हो गया, उसके बाद ही पार्ट ए बनाना। अब ऐसा नहीं कि पार्ट बी का एक क्वेश्चन बना है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, उसके बाद पार्ट एक, पार्ट ए का एक क्वेश्चन बना दिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, तो ये नहीं होना चाहिए, पार्ट एक जगह पे होना चाहिए, पार्ट बी पूरा एक जगह पे, पार्ट ए पूरा एक जगह पे। तो बेटर होगा कि पहला जो वन से सिक्सटीन पेज है वो बिल्कुल रूल्ड पेज है, तो पार्ट बी में तो आपका कुछ भी जनरल लेजर बनाने आने नहीं वाला, बिकॉज पार्ट बी में जनरल लेजर है ही नहीं। पार्ट बी में आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस या अकाउंटिंग रेशियोज होंगे या कैश फ्लो स्टेटमेंट वगैरह होंगे, तो वो अगर आप पहले बना सकते हो देन डू इट, अदरवाइज जो आपको पहले आ रहा है वही स्टार्ट करो, ठीक है। देन आपका है कि जर्नल के जर्नल में देखो जो DEBENTURES आएंगे या फिर एडमिशन या डिसोल्यूशन से अगर आ सकते हैं जर्नल, तो फिर आप वो सिक्सटीन मतलब जो जर्नल का जो फॉर्मेट बना है वहाँ पे बनाना स्टार्ट करो। अदरवाइज अगर एक दो मार्कर वाले क्वेश्चन में जर्नल पूछ रहा है तो फिर वहाँ पे आप जो नॉर्मल रूल्ड पेज है उसी में बनाओ, ठीक है।
और क्या हो सकता है कि हो सकता है कि आपका कैपिटल अकाउंट बनाने को आ जाए, तो अगर एक दो कैपिटल अकाउंट मतलब एक पार्टनर का कैपिटल अकाउंट बनाना है या profit and loss appropriation account बनाना है या फिर डिसीज पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाना है, ये सारी चीज़ें मतलब जिसमें एक ही कॉलम ड्रॉ होता है, ठीक है, अमाउंट का, तो फिर उसको आप बनाओ वहाँ वाले फॉर्मेट में, अदरवाइज आप इधर ही बना दो, ठीक है, जिधर रूल्ड पेज है उधर ही बना दो। आई बात समझ में? तो इस तरह से आप पेजेस यूटिलाइज कर सकते हो। आपका एग्जाम जो है वो 10 बजे से स्टार्ट होता है, वहाँ पे 15 मिनट्स मतलब 10 बजे से 10 से 15 तक आप एंट्री लेते हो अपने एग्जाम हॉल में, आपको हॉल टिकट वगैरह दिखा के जाना होता है। उसके बाद आपका क्या होता है कि 15 मिनट्स मतलब 10:15 से 10:30 तक क्वेश्चन पेपर मिल जाता है, लिखना नहीं होता, आपको क्वेश्चन रीड करना होता है। तो क्वेश्चन अच्छे से रीड करना, कूल माइंड होकर रीड करना, हड़बड़ाना नहीं है, एकदम सुबह सुबह तक पढ़ते हुए मत जाना, पढ़ते पढ़ते एकदम रट्टा लगाते लगाते एग्जाम सेंटर तक नहीं जाना है, आपको घर में ही पढ़ लेना है, रात में अच्छे से स्लीप ले लेना है और एकदम कूल माइंड होकर जाके लिखना है, ठीक है। और वहाँ पे क्या होगा, आपको फिफ्टीन मिनट्स जो क्वेश्चन है उसको अच्छे से पढ़ो, तब अगर फिर अगर टेन थर्टी होता है तो टेन थर्टी से वन थर्टी तक आपको लिखना होता है, तो अच्छे से लिखो बैठ के, ठीक है। सारे क्वेश्चंस को अच्छे से अटेम्प्ट करो, सारे क्वेश्चंस को अच्छे से अटेम्प्ट करो। अब ऐसा नहीं मैं बोल रही कि हड़बड़ा के छोड़ देना सारा, ठीक है, गड़बड़ा के आ जाना सारा, ऐसा नहीं करना। और दूसरी बात, हाँ एक चीज़ और कि ज़्यादा बहुत ज़्यादा फास्टली कैलकुलेशन मत कर देना, मतलब कैलकुलेशन इतना फास्ट हो जाता है कि पूरा मिस्टेक, सब कुछ सही है, आपका प्रोसेस सही है, आपका मतलब कॉन्सेप्ट सही है, सब सही करके आए हो, बट आंसर फिर भी नहीं ला कर आए हो, आंसर फिर भी आपका रॉन्ग है। तो ये कैसे होता है? ये होता है जल्दबाजी के कारण, क्योंकि इसमें जो है वो आपका आंसर नहीं आ पाता, आप कैलकुलेशन मिस्टेक करते हो, एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन डिवीजन नहीं आता क्या? बहुत अच्छे से आता है, कब से कर के आ रहे हैं, बचपन से पढ़ रहे हैं, लेकिन फिर भी एग्जाम हॉल में गलती करके आ जाते हैं जल्दबाजी के कारण। तो ऐसा मत करना। पीछे का जो पेज है, पीछे का वन टू पेज, उसमें आप रफ वर्क लिख के रफ करना अच्छे से। वर्किंग नोट्स तो वर्किंग नोट्स होते हैं, उसके आपको Marks मिलते हैं, लेकिन रफ वर्क के Marks नहीं मिलते। वहाँ पे अच्छे से अपना जो भी अमाउंट है लिख के अच्छे से ऐड करके लिखना, अगर नहीं होता है हाथ से तो ठीक है, उस पेज को पूरा यूटिलाइज करना, ऊपर में रफ वर्क लिख देना, उस पर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक। तो यही था आज का क्लास, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आई होप कि आपको ये हेल्पफुल रहा होगा, एंड मुझे कमेंट में बता देना कि कौन-कौन से चैप्टर का आपको क्लास चाहिए, सो दैट कि मैं अपना जो रिवीजन प्रोसेस है उसे आगे बढ़ा सकूं। तब तक के लिए bye bye, have a good day, stay happy, stay healthy, best of luck.